नमस्कार व्यूअर्स, मैं रवि आपका फिर स्वागत करता हूं मुफ्त शिक्षा के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और आज हम सीखेंगे क्लास टेंथ में मैपिंग सेक्शन जो कि HISTORY से पूछा जाता है, उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स जो आपके एग्जाम में, जो कि जनवरी या फैब में अभी होने वाला है, उसमें पूछे जा सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल होगी जो अब फरवरी के अंदर एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर इस सब्जेक्ट के अलावा किसी और सब्जेक्ट में भी आपके कोई डाउट या क्वेश्चन है तो आप हमारी वेबसाइट www.muft.shiksha पर विजिट कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। जहां तक हम बात करते हैं HISTORY की, तो टेंथ क्लास के सोशल साइंस में HISTORY में एक ही चैप्टर है, nationalism in India. Nationalism in India, this is the only chapter from where question can be asked. तो इसमें कुछ पॉइंट हैं, आपको सिर्फ वो ध्यान रखने हैं और आपके HISTORY में मैपिंग सेक्शन क्लियर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर सबसे पहले पॉइंट की, जो कि है Amritsar. Amritsar, Amritsar is located in Punjab. So in Punjab, what Amritsar. और हमें पता है कि अमृतसर एक वो शहर था जिसमें जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। रोलेट एक्ट के चलते वहां पर बैसाखी मनाई जा रही थी और उन दिनों मार्शल लॉ जो जिसके बारे में लोग अवेयर नहीं थे वो लगा हुआ था, जिसकी वजह से फिर जनरल डायर ने उस जलियांवाला बाग में बहुत बड़े लेवल पर मास किलिंग की थी, ठीक है, जिसको जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। इतिहास में ये बहुत ही काला दिन माना जाता है। तो हो सकता है कि आपसे पूछ लिया जाए कि अमृतसर पंजाब में है और इसकी लोकेशन बताओ। कई बार पूछ लेता है कि जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था वह वो कौन सी डेट को हुआ था, तो वो थर्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन को हुआ था। ठीक है जी। और इसके बाद NATIONALISM की बात हो और महात्मा गांधी के बारे में जिक्र ना करें तो ऐसा हो नहीं सकता। तो कुछ लोकेशंस आपको जो हैं वो गुजरात में पता होनी चाहिए। जैसे सबसे पहले तो आपको अहमदाबाद पता होना चाहिए, क्योंकि अहमदाबाद वो जगह है और इसकी लोकेशन यहाँ है। ठीक है बेटा, अहमदाबाद, अहमदाबाद द प्लेस जहाँ पर महात्मा गांधी ने अपना आश्रम बनाया था, जिसको साबरमती आश्रम बोलते हैं, और साबरमती नदी के वो किनारे था, इसलिए उसका नाम साबरमती आश्रम पड़ा। तो एक लोकेशन ये। इसके बाद आपको एक लोकेशन पता होनी चाहिए इसमें दांडी की। दांडी समवेयर यहाँ लोकेटेड है, नीचे की तरफ, एक कोस्टल एरिया ये। दांडी के बारे में हम सबने पढ़ा था कि जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हुआ 1930 के अंदर, तो महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से दांडी तक पैदल यात्रा की थी और नमक कानून को भंग किया था। So violation of salt law, ठीक है। तो इसलिए दांडी आपसे लोग एग्जाम में पूछी जा सकती है, ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक लोकेशन जो आपको और पता होनी चाहिए, कई बार पूछ लेता है बारदोली के बारे में। तो बारदोली जो है इसी के थोड़ा सा ऊपर यहाँ है, यहाँ पर भी जो है सत्याग्रह हुआ था, ठीक है, और टैक्स ना देने की डिसाइड हुआ था। बट ये सारे के सारे, चाहे वो दांडी मार्च रहा हो, चाहे वो बारदोली सत्याग्रह रहा हो, क्योंकि ये गांधी गांधी जी ने का इन, इन सारे मूवमेंट पे गांधी जी का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था, तो ये ज़्यादातर नॉन वायलेंस में बिलीव करते थे। तो इनमें कहीं पर भी किसी भी तरह की मारकाट का अंदेशा या खबर नहीं मिलती है, तो इनको बोला जाता है अहिंसक आंदोलन थे ये। इसके बाद अगर हम बात करें और इसके अलावा लोकेशन आपको अगर देखनी है तो दांडी, अहमदाबाद, बारदोली, खेड़ा। खेड़ा।
अब आपको पता होगा कि खेड़ा में भी जो है सत्याग्रह हुआ था। किसके लिए हुआ था? पीजेंट्स के लिए हुआ था। किसने किया था? किसने किया था भाई? ये किया था आपका महात्मा गांधी जी ने। खेड़ा सत्याग्रह बोलते हैं इसको। अहमदाबाद में भी एक सत्याग्रह हुआ था। ये किसके लिए किया गया था? ये मिल वर्कर के लिए किया गया था, जो मिल में काम करने वाले वर्कर्स होते हैं, ठीक है। और इसके बाद एक बिहार में एक जगह है जिसका नाम है चंपारण। इस चंपारण पर जो है, ये बिहार में एक जगह है, यहां पर पहली बार महात्मा गांधी ने अफ्रीका से लौटने के बाद, बाय the way 1915 में महात्मा गांधी भारत वापस आ गए थे, तो एक साल उन्होंने पूरे देश को देखा, उन्होंने उसको भ्रमण किया और उसके बाद जो है 1917 में पहला नील इंडिगो के जो पेजेंट्स थे उनके लिए एक सत्याग्रह किया और ये पहला सत्याग्रह का एक्सपेरिमेंट था जो India में किया गया था। तो सवाल पूछेगा कि the first experiment of the satyagraha was took place at Kheda, Ahmedabad और चंपारण। तो Champaran will be the right answer, ठीक है। इसके अलावा एक गोरखपुर में एक जगह है, यूपी में एक जगह है गोरखपुर, और गोरखपुर में एक जगह है चोरा चोरी। इस चोरा चोरी नाम की जगह का भी HISTORY में बड़ा नाम आता है, क्योंकि जब first non cooperation movement that was started in 1920 और 1921 में उसको ख़त्म कर दिया गया, तो वो यहाँ पर एक इंसिडेंट हुआ था। क्या हुआ कि नॉन वायलेंस का यूज़ करके आंदोलन चल रहा था, सत्याग्रह चल रहा था, लेकिन एक जगह पर जब पुलिस के अत्याचार बहुत ज़्यादा बढ़ गए तो एक भीड़ ने आकर एक थाने में आग लगा दी और बहुत सारे पुलिसकर्मी वहां पर मारे गए। तो इस बात से दुखी होकर महात्मा गांधी ने क्या कर लिया, अपने नॉन कोऑपरेशन के मूवमेंट को कॉल्ड ऑफ कर दिया। तो इसलिए पूछा जाता है कि वो कौन सा इंसिडेंट था जिसके बाद जो आपका नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वो जो है वो कॉल ऑफ करना पड़ा। तो उस मूवमेंट का नाम है चोरा चोरी। ठीक है जी। तो अभी तक हमने क्या क्या देखा है? हमने देखा है चोरा चोरी, और इसके बाद सेवेंटी सेवन नंबर पे हमने देखा चंपारण। ठीक है जी। अगर थोड़ा सा डिफिकल्ट करना हुआ तो पूछ सकता है कि गुदन हिल्स कहाँ है? गुदन हिल्स जहां पर सीताराम राजू ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को स्प्रेड करवाया, तो वो आंध्र प्रदेश में है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। ठीक है जी। एक जगह है अवध, जिसने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को यूपी में फैलाया, तो वो भी कहाँ है? यूपी में है। ठीक है जी। तो और क्या क्या हुआ? अमृतसर हो गया, अहमदाबाद हो गया, दांडी हो गया, बारदोली, खेड़ा, चौरा चोरी, चंपारण, गुदन हिल, अवध। और इसमें कौन सा ऐड हो सकता है? इसमें ऐड हो सकता है कांग्रेस ने दिसंबर 1920 के अंदर एक सेशन किया, तो जो कांग्रेस का एनुअल सेशन दिसंबर 1920 में जो होता है वो कहाँ होता है? वो होता है कोलकाता में। कहाँ होता है? कोलकाता में। ठीक है। एक और सवाल पूछा जा सकता है, वो सवाल है कि डिमांड ऑफ पूर्ण स्वराज कहाँ पहली बार उठाई गई? कांग्रेस के किस सेशन में पहली बार पूर्ण स्वराज, टोटल इंडिपेंडेंस का जो है नारा दिया गया? तो वो दिया गया था लाहौर में, लाहौर में। ठीक है। और कई बार पूछता है कि नॉन कोऑपरेशन के टाइम पर प्लांटेशन वर्कर्स ने कहां पर रिवोल्ट किया था? तो वो किया था असम में। कहां किया था? असम में किया था जी। ठीक है, एक बार रिवाइज करते हैं। अमृतसर पंजाब में है, क्या हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए फेमस है। इसके बाद अहमदाबाद, अहमदाबाद दो चीजों के लिए फेमस है। पहला 1918 के अंदर हुई mill strike led by Mahatma Gandhi, and second for the Sabarmati Ashram. Then we have Dandi. Dandi was famous because of the civil disobedience movement. There was a, a salt law violation. उसके बाद बारदोली सत्याग्रह, ये भी किसके लिए हुआ था? नो टैक्सेशन के नाम पर। खेड़ा अगेन पीजेंट के लिए सत्याग्रह हुआ, कब? 1917 में। चोरा चोरी अभी बताया मैंने, नॉन कॉपरेशन इसी की वजह से बंद हुआ था। चंपारण 17 में हुआ और फर्स्ट एक्सपेरिमेंट था ये किसका? सत्याग्रह का। कौन सा? चंपारण। आपके लिए सवाल यह है कि महात्मा गांधी को चंपारण बुलाने के लिए कौन गया था? कमेंट बॉक्स में इसका जवाब जरूर दीजिएगा। कांग्रेस का एक सेक्शन जो दिसंबर 1920 में होता है वो कहाँ होता है? वो होता है आपका कोलकाता में, पूछा जाता है, बहुत फेमस है। और कांग्रेस का दूसरा एक और सेशन जो सितंबर 1920 में हुआ, ये हुआ था नागपुर में। कहां हुआ था? नागपुर में। ठीक है जी, तो तीन ये सेशन आपको याद होने चाहिए। तो HISTORY में अगर आपने इतना कर लिया तो यकीन मानिए HISTORY से आने वाले काफी एमसीक्यूज और मैप वर्क में आप नंबर नहीं खोएंगे। तो आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे चैनल मुफ्त शिक्षा को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमारी वेबसाइट www.muft.shiksha पर जाइए और आपके मन में किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी सवाल है वो सवाल पूछिए। हम बहुत जल्दी आपके सवाल का आंसर करने की कोशिश करेंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।